USA तय कर सकती है Crypto की दिशा। एक बहुत ही अर्जेंट अलर्ट है सभी ट्रेडर्स के लिए। अगर USA से कुछ भी खराब खबर आती है तो मार्केट सीधे सीधे बैक टू बैक क्रैश करने वाला है और कुछ अच्छी अपडेट निकल के आ गई तो मार्केट आपको एक बहुत ही बड़ी तेजी जिसका आप उम्मीद कर रहे हैं वो पकड़ के दिखा सकती है। बट आज USA में क्या होने वाला है और यहाँ पे Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom and United States क्या कुछ प्लान कर रहे हैं। ये सारे जो सात कंट्री है दोस्तों, ये सारे कंट्री इकोनॉमिकली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है और माने जाते हैं कि ये जो प्लान करते हैं वही पूरी दुनिया में इंप्लीमेंट किया जाता है। अब यहाँ पे G7 कंट्रीज ने कॉल कर दिया है Crypto रेगुलेशन, जिसमें कि बहुत बड़ा हाथ USA का रह सकता है दोस्तों। और USA इस पूरे चीज़ों को सही तरीके से फाइनलाइज कर सकती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे USA से खबर निकल के आ रही थी कि USA की कांग्रेस में Crypto बिल इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। और आज के लिए अच्छी खबर एक है आप सभी के लिए कि भैया 401 रिटायरमेंट प्लान जो USA में है उसमें अब Bitcoin को इंक्लूड कर दिया गया है। तो एक बात यहाँ पे जो हमें अच्छी देखने को मिली है, कोई भी ऐसा कंट्री इस लिस्ट में हमें देखने को नहीं मिल रहा है जो डायरेक्टली Crypto को विरोध करता है दोस्तों, जो डायरेक्टली Crypto को अगर हम देखें तो गलत बताता है। सारे कंट्रीज जो यहाँ पे है G7 नेशन में, वो डायरेक्टली हमें देखते, देखने को मिलते हैं कि वो सारे चीज़ों को देखने के बाद ही कोई डिसीजन पे आते हैं। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें अच्छी है, कुछ चीज़ें बुरी है, बट सबसे बुरी चीज़ जो है वो टेरा का कोलैप्स रहा है। और ये Crypto के लिए बहुत बड़ा संकट बन चुका है दोस्तों, क्योंकि बातों ही बातों में बहुत चीज़ पता चल चुकी है टेरा के कोलैप्स के बारे में। अगर आप चाहते हैं कि हम टेरा के कोलैप्स को लेकर के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट video लेके आए थे, नीचे कमेंट कर दीजिएगा टेरा लिख के। आइए सीधे आते हैं टॉपिक पे और आपको बताते हैं भैया, यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री और सेंट्रल बैंक के गवर्नर ने G7 नेशन को कहा है भैया सीधे सीधे आप सभी आइए, टेरा को देखते हुए एक बिल बनाइए जिसमें Crypto रेगुलेशंस रहे। और आपको पता है ये सात कंट्री अगर बैठ के एक साथ बिल बनाते हैं दोस्तों, तो इससे पूरे वर्ल्ड Crypto मार्केट में बहुत बड़ा इंपैक्ट होगा। खतरे की बात यह है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे बार बार टेरा को देखा जा रहा है, टेरा का रेफरेंस लिया जा रहा है कि टेरा के जैसे कोई और कोलैप्स ना हो, तो इसके लिए कुछ सख्त मेजर्स भी लगाए जा सकते हैं, जिसके चलते मार्केट डंप होने की संभावना बढ़ जाती है। बट दूसरी तरफ अगर हम देखें दोस्तों, तो यहाँ पे दूसरी जो सबसे अच्छी चीज़ यहाँ पे नजर आ रही है वो ये है कि यहाँ पे सारे नेशंस ऐसे हैं जो Crypto को कहीं ना कहीं से सपोर्ट करते हैं, या फिर इन नेशंस में ऐसे व्यक्ति रहते हैं, चाहे USA के एलॉन मस्क को आप देख लीजिए या फिर डिफरेंट डिफरेंट कंट्री के जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं उनको आप देख लीजिए, वो Crypto को सपोर्ट करते हैं कहीं ना कहीं। और यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग Crypto trading भी करते हैं। Crypto एटीएम आपको यूके, USA, यूरोपियन कंट्रीज में देखने को मिल जाते हैं। मतलब कि दोस्तों अब जो यहाँ से बिल निकल के आने वाली है वो काफ़ी कुछ हम सभी Crypto ट्रेडर्स, चाहे हम इंडिया को या फिर पूरे वर्ल्ड के हो, सबके लिए Decide करने वाली है। आइए मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स बता देता हूं जिसको लेकर के आप काफ़ी अच्छी अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी बना सकते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट बात जान लीजिए।
सबसे ज़बरदस्त और इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पे बिटकॉइन के प्राइसिंग को लेकर है दोस्तों। जिस तरीके से बिटकॉइन तीसरी बार नहीं कंप्लीट कर सकी है, नहीं ब्रेक कर सकी है इकतीस हज़ार डॉलर के मार्क को, वो काफ़ी ज़्यादा चिंता करने का विषय है बिटकॉइन के लिए। बट दूसरी जो एक अच्छी चीज़ यहाँ पे नज़र आ रही है दोस्तों, वो ये है भैया कि नॉर्वेयन पार्लियामेंट में वोट किया गया है, जिसमें बिटकॉइन की माइनिंग को बैन करने की जो बात थी उसको वोट करके ख़त्म कर दिया गया है। माइनिंग बैन नहीं होने वाली है। Voted down a proposal Bitcoin banning mining, allowing cryptocurrency mining industry to continue to thrive in country. दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे माइनिंग को बैन नहीं किया गया है, ये एक अच्छी खबर निकल के आ रही है यहाँ पे। बट यहाँ पे अगर आप देखिएगा यूरोपियन यूनियन की जो बैंक है उनका ये कहना है Crypto एसेट कुछ भी नहीं है, वर्थ नथिंग, इनका ऐसा कहना है। बैंक्स का दोस्तों हमने शुरुआत से ही देखा है कि भैया वो जो है Crypto को टारगेट करते चलते हैं, तो इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं लगाने का, क्योंकि दोस्तों आपने शुरुआत से ही देखा होगा बैंक चाहे कोई भी हो लेकिन सभी Crypto को टारगेट करते हैं। बट USA से अगर हम देखें दोस्तों तो एक अच्छी खबर ये निकल के आई है कि भैया वहाँ पे जो रिटायरमेंट प्लान होता है 401 रिटायरमेंट प्लान जिसे कहते हैं, उसमें अब बिटकॉइन को ऐड कर दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और साथ ही साथ अगर पूरी मार्केट की मैं आपको स्टैटिस्टिक्स बता दूं कहां पे आपको स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, तो सबसे पहले ये बता देता हूं दोस्तों, 24 आवर ग्राफ अगर आप बिटकॉइन का देखिएगा तो बिटकॉइन मैसिव तरीके से नीचे आई थी, सीधे सीधे अगर आप देखिएगा तो अट्ठाईस हज़ार के रेंज पे आ गई थी और उसके बाद बिटकॉइन थोड़ा सा अपने आप को एक्युमुलेट करने की कोशिश कर रही है, स्टेबलाइज करने की कोशिश कर रही है। बट दोस्तों अगर कुछ बुरी खबर आ जाती है G7 कंट्रीज की तरफ से तो बिटकॉइन आपको चौबीस से बाईस हज़ार डॉलर तक गिरते हुए नजर आ सकती है, जो आप मार्क करके रख लीजिए, इतना नीचे जा सकती है। तो सबसे बेटर पोजीशन जो मुझे लग रहा है स्टॉप लॉस का रहने वाला है वो है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का स्टॉप लॉस। काफ़ी अच्छा बिटकॉइन पे नजर आ सकता है आप सभी को, और सारे कॉइन को, सारे कॉइन्स पे आप उसी प्रोस्पेक्टिव में स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। लेकिन अगर हम बढ़ने की बात करें, अगर कुछ अच्छी खबर भी तो आ सकती है, इतना नेगेटिव क्यों सोचना दोस्तों। अगर कुछ अच्छी खबर आ गई G7 नेशंस की तरफ से तो बिटकॉइन यहाँ से सीधे सीधे पैंतीस से चालीस हज़ार डॉलर्स को टारगेट कर सकता है, और जो बिटकॉइन एक से दो दिन में अचीव कर लेगा अगर कुछ अच्छी खबर आई तो इस पॉइंट को भी मार्क करके रखने की जरूरत है। तो यहाँ पे ये जो जोन है ये बाइंग जोन समझ में आ रहा है दोस्तों, और यहाँ पे आप बाइंग करके अच्छी खासी प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम हमने देखा था जब जून जुलाई में इस तरीके का माहौल चल रहा था, अचानक से मार्केट एक दिन में पंद्रह परसेंट की रिकवरी दिखाई थी और काफ़ी तेज़ी से मार्केट बाउंस बैक हो गई थी। तो कुछ ऐसा भी हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव ना सोचिए, अपने आप को प्लान कीजिए, स्टॉप लॉस लगाइए और नुकसान करने से बचिए दोस्तों। फाइनली एक बात मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, अगर आप में से कोई भी व्यक्ति Crypto में इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो अपने रिस्क कैपेसिटी पे करें, मेरे या किसी और के कहने पे ना करें, क्योंकि दोस्तों रिस्क काफ़ी ज़्यादा रहता है, Crypto market में वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो अगर आप किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पैसा डूबने का खतरा यहाँ पे बना रहता है। तो फिर मिलेंगे आप सबसे अपने अगले video में। Thank you very much for watching the video my dear friends.